स्वागत करते हैं आपको एक नई वीडियो पे। मेरा नाम फैसल है, उम्मीद करते हैं आप सभी लोग ठीक ही होंगे। तो दोस्तों, मेरे चैनल में एक रूटीन किया था मैंने, हर संडे को हिंदी में कंटेंट डालेंगे, जैसे कि बांग्लादेश और इंडिया का इमिग्रेशन, बांग्लादेश ट्रैवल करने का जो गाइडलाइन है, पैसेंजर गाइडलाइन है, यार में ट्रैवल करने के लिए क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, बाय रोड में ट्रैवल करने के लिए क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, ये पूरा जानकारी मैं हर संडे को हिंदी में डालते थे, लेकिन कुछ प्रॉब्लम की वजह से नहीं डाले थे। तो अभी से फिर से हम डालना शुरू करेंगे। तो आज का इस वीडियो पे मैं कुछ अपडेट देने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट। एक नंबर है कोरोना टेस्ट के बारे में एक अपडेट देंगे, दो नंबर है बांग्लादेशी टूरिस्ट वीसा के बारे में एक अपडेट देंगे, नंबर थ्री पर जो है बांग्लादेश और इंडिया का जो पैसेंजर ट्रेन है वो ट्रेन का बारे में एक धमाका अपडेट देने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे एकदम नए हो और अगर आपको इस चैनल का वीडियो हमेशा चाहिए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को, क्योंकि इस टाइप का कंटेंट मेरे चैनल में मैं कंटिन्यूसली अपलोड करते ही रहेंगे। तो सबसे पहले मैं जो अपडेट देने वाले हैं कोरोना टेस्ट के बारे में, कोरोना टेस्ट के बारे में अपडेट देने वाले हैं। फर्स्ट अपडेट, अगर आप इंडियन सिटीजन हो और अगर अभी आप बांग्लादेश आना चाहते हो बाय रोड या तो बाय एयर, अगर आपका पास डबल वैक्सीन है, मतलब आप दो डोज वैक्सीन ले लिया, तब आपका कोई कोरोना टेस्ट की ज़रूरत नहीं है, मतलब आरटीपीसीआर टेस्ट की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपका पास दो डोज वैक्सीन का सर्टिफिकेट है तब आपको और कोई आरटीपीसीआर टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप बिना टेस्ट में ही जस्ट वैक्सीन सर्टिफिकेट को लेके उसको प्रिंट आउट कर जब आप एयर में ट्रैवल करोगी तब आपके पास एक एयर टिकट होना चाहिए, पासपोर्ट वीसा होना चाहिए और आपका वैक्सीन का सर्टिफिकेट होना चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट लेके आप ट्रैवल कर सकते हो, आप, आपका कोई आरटीपीसीआर टेस्ट की जरूरत नहीं है। तो ये तो बोला मैं बाय एयर के बारे में। अगर आप बाय रोड जाना चाहोगे तो क्या करना होगा, बाय रोड में भी सेम है। बाय रोड में जाने के लिए आपको कोई आरटीपीसीआर टेस्ट की जरूरत नहीं है अगर आपके पास डबल डोज वैक्सीन का सर्टिफिकेट है। तो बाय रोड जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे आपके पास एक पासपोर्ट होना चाहिए, वैलिड वीसा होना चाहिए और उसके बाद वैक्सीन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। वैक्सीन का सर्टिफिकेट प्रिंट आउट करके ही आपको जाना पड़ेगा। और एक बात मैं कहना चाहूँगा, आप बांग्लादेश में जिस काम पे जा रहे हो, मतलब आपका जो वीसा का कैटेगरी है, किस काम पे जा रहे हो, तो उसका भी कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए बाय रोड से जाने के लिए। Because आप जब बाय रोड जाओगे तो आपका ज़्यादा वेरिफिकेशन होगी, क्योंकि आप किस काम पे जा रहे हो पूरा जानकारी आपको देना पड़ेगा बॉर्डर पर, इमिग्रेशन पर। सो, जिस काम पे आप जा रहे हो उसका भी कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाओगे। अब आप, अब बात करते हैं बांग्लादेश का टूरिस्ट वीसा के बारे में। दोस्तों, काफ़ी आदमी कुछ दिन से बांग्लादेश का टूरिस्ट वीसा के बारे में काफ़ी सवाल किया मेरे यूट्यूब का नीचे, मेरे यूट्यूब का वीडियो का नीचे कमेंट किया है जो बांग्लादेश का टूरिस्ट वीसा कब ओपन होगी, बांग्लादेश का टूरिस्ट वीसा कब ओपन होगी। तो अभी मैं आपको एक बात बताना चाहेंगे, बांग्लादेश का टूरिस्ट वीसा इस महीने का लास्ट में चालू होने का बात चल रहा है। अभी तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है, लेकिन कभी भी ये चालू हो सकती है, क्योंकि बांग्लादेश और इंडिया का बीच में जो ट्रेन सर्विस है, पैसेंजर ट्रेन, वो इस महीने का मतलब मार्च का 26 मार्च से चालू होने वाला है। पूरा अनाउंसमेंट हो गया है। 26 मार्च से बांग्लादेश और इंडिया का बीच में जो दो ट्रेन है, टोटल तीन ट्रेन है, लेकिन अभी दो ट्रेन शुरू होगी। एक नंबर ट्रेन जो है वो मैत्री एक्सप्रेस ढाका और कोलकाता का बीच में चलती है। दो नंबर जो ट्रेन है वो है बंधन एक्सप्रेस जो खुलना और कोलकाता के बीच में चलती है। अब ये दो ट्रेन जो है 26 मार्च से चालू होने वाले हैं। ट्रेन तो बिल्कुल खाली जाएगा, तो ट्रेन अगर खाली रहेगा तो इसमें बांग्लादेश रेलवे और इंडियन रेलवे का दोनों का ही नुकसान होगा। इसलिए मेरे हिसाब से बांग्लादेश का टूरिस्ट वीसा इस महीने का लास्ट तक शुरू होने वाला है। लेकिन ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है, ये मैंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहे हैं और मैंने कहीं जगह से सुने हैं जो इस महीने का लास्ट तक बांग्लादेश का टूरिस्ट वीसा को रिलीज कर दिया जाएगा। अब देखते हैं आगे क्या होता है। जो अभी थोड़ी देर पहले ही मैं बताए, बांग्लादेश और इंडिया का बीच में जो पैसेंजर ट्रेन सर्विस है ये 26 मार्च 2022, 26 मार्च 2022 से शुरू होने वाला है टोटली। अभी इसका टिकट भी आप काट सकते हो, जो जिसके पास, जिसका पास इंडियन पासपोर्ट है और बांग्लादेश का वैलिड वीसा है वो अभी इस ट्रेन में आ सकते हो। तो इंडिया से बांग्लादेश आने के लिए इस ट्रेन का जो ढाका और कोलकाता का जो ट्रेन है मैत्री एक्सप्रेस, इसका भाड़ा शायद पंद्रह सौ रुपये है। और फिर बांग्लादेश से जब इंडिया रिटर्न होना है तब इसका भाड़ा है पच्चीस सौ टाका, यानी कि दो हज़ार टाका भाड़ा है और, और फाइव हंड्रेड टाका ट्रैवल टैक्स है। तो टोटल मिला के पच्चीस सौ है जब बांग्लादेश से इंडिया रिटर्न करोगी, और जब इंडिया से बांग्लादेश जाओगी तब इसका भाड़ा रहेगा पंद्रह सौ रुपये। तो ये था एकदम ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट अपडेट। उम्मीद करते वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो एक लाइक कर देना। अगर कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन है तो ज़रूर कमेंट करना, मैं वहां पे रिप्लाई कर देंगे। तो आज का वीडियो यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे अगला वीडियो पे। तब तक एंजॉय कीजिए। Good bye.